नमस्कार प्यारे बच्चों बच्चों, आज हम क्लास सेवन्थ की HAPPINESS STORY 11 पढ़ने वाले हैं, जिसका शीर्षक है फाइनल शॉट। यह घटना 1960 के दशक की है। उस समय विज्ञान एवं तकनीकी का इतना विकास नहीं हुआ था जितना आज है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर की खेल प्रतियोगिता में टेनिस के मैदान पर मैच चल रहा था। मैच फाइनल था, इसलिए स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था। मैच बहुत ही रोचक था। जैसे ही एक खिलाड़ी अंक प्राप्त करता तो आधा स्टेडियम तालियों से गूंज उठता और कुछ देर पश्चात जैसे ही दूसरा खिलाड़ी बराबरी पर आता तो फिर से आधा स्टेडियम हर्षोल्लास से झूम उठता। एक बार तो ऐसा लगा कि यह मैच अनिर्णित रहने वाला है, क्योंकि दोनों ही खिलाड़ियों का स्कोर चौदह चौदह पर आकर रुक गया था। काफ़ी देर से बॉल रैकेट के थपेड़े खा रही थी। अचानक ही पूरा स्टेडियम खड़ा हो गया। तालियों की गड़गड़ाहट और खुशी से चिल्लाने की आवाज़ें शुरू हो गई, क्योंकि एक खिलाड़ी ने फाइनल शॉट मारकर मैच अपने नाम कर लिया था। हारने वाले खिलाड़ी ने विजेता को हाथ मिलाकर जीत की बधाई दी। रेफरी, कोच और सभी समर्थकों ने विजेता को बधाई दी, लेकिन विजेता खिलाड़ी के चेहरे पर खुशी नहीं झलक रही थी। वह किसी गहरी सोच में दिखाई पड़ रहा था। इसी बीच विजेता खिलाड़ी को मंच पर बुलाया गया। जैसे ही मुख्य अतिथि उसे स्वर्ण पदक पहनाने के लिए आगे बढ़े तो उसने रुकने का इशारा किया और माइक हाथ में लेकर कहा, मैं सभी खेल प्रेमियों का आभार प्रकट करता हूँ कि आप मुझे इतना सम्मान दे रहे हैं, परंतु मैं यह कभी स्वीकार नहीं कर पाऊंगा कि मैं एक फाउल शॉट मारकर विजेता कहलाऊं। इस पदक को लेने का हक मेरे साथ खेलने वाले दूसरे खिलाड़ी का है। यह सुनते ही पूरे स्टेडियम में सन्नाटा छा गया, लेकिन कुछ ही देर बाद पूरा स्टेडियम एक साथ खड़ा हो गया और तालियों से गूंज उठा। इस बार उस खिलाड़ी के चेहरे से खुशी झलक रही थी, क्योंकि उसने जीत की क्षणिक खुशी की बजाय ईमानदारी की ठहरने वाली खुशी को चुना था। तो बच्चों, अब कहानी से संबंधित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। बच्चों, उस खिलाड़ी के अलावा फाउल शॉट के बारे में किसी को भी पता नहीं था, फिर भी उसने स्वर्ण पदक स्वीकार क्यों नहीं किया? बच्चों, क्या आपने भी कभी खेल के दौरान ऐसा किया है? कब और क्यों?